हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करें कि adani group के ऊपर और मतलब कि adani group की एक जो है रिपोर्ट आई है, उसका जो है हम यहाँ पर ये शेयर कर रहे हैं, तो ये इसको आप देख सकते हैं। तो हेडलाइन आप देख सकते हैं, पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, छोटा सा वीडियो है और जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ऐसे ही अपडेट के लिए। तो यहाँ पर इस हेडलाइन को देख सकते हैं कि उत्तराखंड में adani की कंपनी की वजह से फंसे इकतालीस मजदूर क्वेश्चन मार्क, और ग्रुप ने बताई इस दावे की सच्चाई। और ये रिपोर्ट जो है ये अभी अभी आई है, आप देख सकते हैं आज ही की रिपोर्ट है, तारीख और टाइम। और इसको आप देखते हैं, यहाँ पर <clears throat> report को पढ़ते हैं कि निर्माणाधीन सिलक्यारा बड़कोट सुरंग में फंसे इकतालीस श्रमिकों को बाहर लाने के लिए लगातार प्रयास किया जा रहा है। इस दुर्घटना के लिए कुछ लोग adani group को जिम्मेदार बता रहे हैं, जिस पर adani group की तरफ से सफाई आई है। समूह ने कहा कि समूह ने कहा है कि उनकी किसी कंपनी या सब्सिडरी कंपनी का सिलक्यारा बड़कोट टनल प्रोजेक्ट से कोई संबंध नहीं है। adani group की तरफ से इस मसले पर बयान जारी किया गया है। और जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं कि सोमवार को adani group की तरफ से जारी बयान में कहा गया है कि हमारी जानकारी में आया है कि कुछ शरारती तत्व उत्तराखंड की दुर्भाग्यपूर्ण घटना से हमें जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं। हम इसकी कड़ी निंदा करते हैं। हम साफ कर देना चाहते हैं कि सुरंग निर्माण में adani group या समूह की किसी भी सहयोगी कंपनी का कंपनी को का कोई संबंध नहीं है। सुरंग निर्माण में लगी कंपनी में हमारा कोई हिस्सा नहीं है। इस समय हमारी प्रार्थनाएं सुरंग में फंसे श्रमिकों और उनके परिवारजनों के साथ हैं। और ये adani group का आप जो है ये ट्वीट देख सकते हैं। जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उससे लगभग दो से तीन घंटे पहले का ये ट्वीट है, इसको आप चाहे तो देख सकते हैं। adani group का ट्वीट है ये। और, और इस रिपोर्ट को जो है आगे देखते हैं कि राहत बचाव को राहत बचाव को लेकर क्या है ताज़ा अपडेट। तो सुरंग के सुरंग के ऊपर से की जा रही ड्रिलिंग इकतीस मीटर तक पहुंच चुकी है। सिलक्यारा में बचाव कार्यों की देखरेख कर रहे सीमा सड़क संगठन के पूर्व महानिदेशक हरपाल सिंह ने मंगलवार को बताया कि अब तक इकतीस मीटर ड्रिलिंग की जा चुकी है। सुरंग में फंसे श्रमिक श्रमिकों तक पहुंचने के लिए कुल छियासी मीटर ड्रिलिंग की जाएगी और इसमें चार दिन का समय लगेगा। बता दें, यमुनोत्री राष्ट्रीय राजमार्ग पर बन रही सिलक्यारा सुरंग का एक हिस्सा बारह नवंबर को ढह गया था, जिसमें उसमें काम कर रहे श्रमिक फंस गए थे। उन्हें बाहर निकालने के लिए युद्ध स्तर पर कई एजेंसियों द्वारा बचाव अभियान चलाया जा रहा है। तो ये जो है इसकी पूरी पूरी रिपोर्ट है, इसको आप मतलब कि हमने जो है इसको शेयर किया। और आज के वीडियो में इतना ही। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले। और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.